गुरु जी हमारे बहुत से भक्त कर ये जानना चाते हैं कि ग्रहों की तीड़ा को शांत करने के लिए हमें जाप करना चाहिए या अंगुखी पहनना चाहिए आपने बहुत सही और एक अच्छा सवाल जन कल्यान है कि मुझसे पूछा है तो मैं उसके लिए अंजली आपको सादू बाद देता हूँ प्रिय भक्त गड़ो जैसा कि भगवान शक्कर ने शिव कुरान के माध्यम से माता पारवती से कहा था अगर आपको कोई ग्रह परिशान कर रहा है उसका कस्थ हो रहा है उसकी पीड़ा हो रही है तो आप अगर उसका स्वेम जाप करती है या पूजा वेचन करती है तो उससे उस ग्रह की पीड़ा को दूर किया जा सकता है और अगर आपके पास उस ग्रह की पूजा जाप करने के लिए यानि स्वेम उस ग्रह की पूजा जाप करने के लिए समय देनी है तो आप ग्रह बाकर ऐसा कोई जाप या पूजा किसी और से न कराएं उसे आप या तो स्वेम करें या उससे सम्मंदित ग्रहों की अब मंत्रित की हुई, मंत्र हिल्ड की हुई मुद्रिका को धारण करें जिसे धारण करने के बाद आपको इसी विश्यष पुजा की आवश्यक्ता नहीं रहेगे तो ऐसा करने से आपकी ग्रह से सम्मधित पीड़ा दूर हो जाएगे तो इसमें जो उपाय आपको आसाल लगता है और कम खर्चीला लगता है जैसे अगर आप ग्रह का मंत्रित आप स्वेम करने हैं तो उसमें तो कोई खर्चा ही नहीं है पुजा पाट करना है आपको छोटा सा धूप दीप चलानी है बगवान के सामने मंत्र चाप करना है उसके लिए नित्यप्रती आपने उस समय तक समय निकालना है जब तक कि वह आप उस ग्रह को अपनी अनुसार शुबफल का पुदान करने वाला नहीं बना लेते हैं तो इसमें आपका कोई धन का खर्चा विशिश रूप से नहीं होता नहीं तो आप दूसरा उपाए कि आप सोने चानी पंच धातू या अस्च धातू की उस ग्रह से संबंदित उचित वज़न की उचित रचत रतन की अंगूठी या अंगूठियां धारण करें वहभी केवल और केवल किसी योग विद्वान आचारे पंडित से जिसने संस्कृत महाविद्याले से आचारी या कम से कम सास्त्री की डिगरी हासिल कियो उस विद्वान आचारे से उस मुद्रिका को ग्रह मंत्रित करवाएं अदुमंत्रित करवाएं और उसके बाद उचित महुरत देखकर उसको धारण करें यह सबसे उत्तम उपाय हैं जिसके सबसे जल्दी फल प्राप्त होते हैं क्या हर संभब कोशिश करने के बाद भी आप माता पिता बनने का सुख नहीं भोग पार हैं क्या आप अब तक संतान हीन हैं क्या आपको अपना वंच खत्रे में लग रहा हैं तो आज ही विश्व के 133 देशों में प्रसित शनी मंदिर वाले परम पूजे गुरू रचनी शिरिशी जी से अपनी सभी समस्याओं का समाधान जाने परम पूजे गुरू रचनी शिरिशी जी से हमारे वेदिक शास्त्रों के अनुसाद अप्टी परिशानियों को दूर करने के उपाए रेमिडीज जानने के इनगे अभी लोगउन करें www.shanidev.us पर होम पेज पर उपलग अस्ट्रोलोजिकल एडवाईज बटन पर जाए अपनी प्रोब्लम सिलेक्ट करें प्रोब्लम पेज पर जाकर नीचे दिये गए फॉर्म में अपनी बर्थ की डीटेल्स यानि डेट अफ बर्थ, टाइम आफ बर्थ, प्रेस आफ बर्थ भरिए फेस लीडिंग के रिए अपनी फेस का एक फोटो भी रगाए और हमें भेज दें गुरुजी आप भी बर्थ डीटेल्स का अनिल्सिस करेंगे अच्छी तरह से अध्यन करने के बाद गुरुजी आपको सूट करने वाले उपाए, रेमेडीज, इमेल द्वारा 48 गिल्टों के भीतर भेजेंगे अपनी इमेल आईडी पर गुरुजी द्वारा दिये जाने वाली रेमेडीज प्राप्त करने के बाद आप उन्हें अच्छी तरह से पढ़ें, समझें यदि फिर भी आपके मन में कोई संद्य हो या आप गुरुजी से कुछ और डिसकस करना चाहते हैं तो आप हमारे फोन नंबर 011 450 51710 पर गुरुजी से संपर्ट कर सकते हैं गुरुजी से चमत्तारी उपाय या लेमेडीज जानने की फीज केवल रुपे बारा सो या 24 डॉलर है जो की गुरुजी द्वारा किये जाने वाले विभिन समाजिक कारे जैसे की शनी आश्रम मिर्मान, मंदिर मिर्मान, गौशाला, माहायेत्य, लंगर इत्यादी में प्रयोग किया जाता है द्यार रखिये परम पूचे गुरु रचनीश रिशी जी अपने लिए कोई फीज नहीं रेती हिंदुस्तान में रेमेडीज जानने के लिए आप भगवान शनी देव के इस कॉर्परेशन बैंक अकाउंट में ओनलाइन चांस्फर कर सकते हैं अथ्वा अपने बैंक से या पास के किसी भी बैंक से आर्टी जी एस एने एफ की ट्रांस्फर कर सकते हैं आप मनी ओर्डर का भी प्रयोग कर सकते हैं और जो भग इंडिया से बहार विदेश में हैं वैं हमारे वेबसाइट www.shanidev.us पर अपने क्रेडिकार्ड डेविटकार्ड का प्रयोग PayPal के द्वारा कर सकते हैं पोरे विश्व में लाखों लोग गुरुजी से उपाय जानकर अपने जीवन पो सुखी बना रही है तो आप भी गुरु रजनी शिविशे जी की शर्ण में आएं और अपना जीवन सुखी बनाएं इस बात का अवश्य ध्यान रखें कि गुरु जी किसी भी प्रकार का पास्ट, प्रेसेंट या फ्यूचर नहीं बताते वह केवल आपकी परिशानियों को दूर करने के लिए, आपके भागी को चमकाने के लिए, आपके फ्यूचर को बहतर बनाने के लिए उपाय सुखाते हैं जैय शरी दे